video start करने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आप लोगों ने मेरे हजार सब्स कंप्लीट करवा दिया है एंड मैं रियली बहुत खुश हूँ। ऐसा लग रहा है कि मुझे डायमंड प्ले बटन मिल चुका है, मेरा चैनल फाइनली मोनेटाइज हो चुका है एंड ये आपकी हेल्प के बिना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं था। I know ये सुनने में कम लग रहा है पर मेरे लिए ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। मैं एक कम्युनिटी पोस्ट डालूंगा जिसमें आप जाके मुझे क्यू एंड ए के क्वेश्चंस पूछ सकते हो, so be sure to check out. अब video को स्टार्ट करते हैं। बाप बाप होता है, Yuichiro भी Yuichiro का पिता है और बाकी एंड जैक हानमा का ग्रैंडफादर है। Yuichiro बहुत ही ज्यादा मस्कुलर मैन है अपने बेटे Yuichiro की तरह, या फिर कह सकते हैं कि Yuichiro बहुत ज्यादा मस्कुलर है अपने पिता की तरह। Yuichiro Hanma बहुत ही ज्यादा शांत आदमी है एंड उनके शोल्डर्स बहुत चौड़े है और शायद Yuichiro अपने पिता की वजह से ही बाकी पर इतना सख्ती से पेश आते हैं, क्योंकि यार बाकी भी अपने बाप से तो ज्यादा शांत है और बाकी अपने पिता Yuichiro को Yuichiro को याद दिलाता है। एंड एक फैक्ट, Yuichiro अपने पिता को हेट करते हैं एंड Yuichiro के पास डीमन बैक भी है। Yuichiro इतने स्ट्रॉन्ग है कि Yuichiro से पहले उन्होंने पूरी यूएस आर्मी को अपने बेयर हैंड से हराया था। मेजर जनरल जेम्स Yuichiro के ऑपरेशन के लीडर थे। उन्होंने रिक्वेस्ट किया था न्यूक्लियर बॉम्ब का, बस एक आदमी को मारने के लिए, जो कि थे Yuichiro Hanma. I mean imagine, बस एक आदमी को मारने के लिए एक न्यूक्लियर बॉम्ब। इसका कारण था कि वो Yuichiro को कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। ये लड़ाई हो रहा था एक स्मॉल आइलैंड में जो कि ओकिनावा के पास था, जहां Yuichiro ने बहुत सारे सोल्जर्स को धोके रखा था। उस आइलैंड में बहुत ज्यादा बॉम्ब गिराया गया था एंड ऑल्सो बहुत ज्यादा शूटिंग भी हुआ था। Yuichiro ने फिर मेजर जनरल जेम्स को जोर से एक बैटल शिप में फेंक दिया और इससे मेजर मारे गए। वही तो इस ऑपरेशन के हेड थे। जब Yuichiro सारे सोल्जर्स के सामने आए, वो 2000 सोल्जर्स Yuichiro को देखकर जहाज से पानी में कूद गए, क्योंकि उन्हें पता था कि जो आदमी उनके सामने खड़ा है उसने उनके जनरल और बहुत सारे सोल्जर्स को मारा है। सो, हमें Yuichiro के पावर्स के बारे में बहुत कम पता है। हमें ये तक नहीं पता कि वो कितने स्ट्रॉन्ग है, पर ओकिनावा के बैटल के हिसाब से उन्होंने पूरे यूएसए को अकेले ही संभाल लिया था। हमें ये भी नहीं पता कि Yuichiro Yujiro Hanma से स्ट्रॉन्ग है भी कि नहीं, इसका कोई एविडेंस भी नहीं है कि उनका फाइट हुआ भी था कि नहीं। पर जब Yuichiro का घोस्ट अपीयर हुआ था तब हम Yuichiro के फेस को देखकर समझ सकते हैं कि Yuichiro को अपने मन में अपने बाप का डर है। जहां Yuichiro इतने टेक्निक्स का मास्टर है, वहीं Yuichiro बस एक टेक्निक यूज करते हैं। इसी से उन्होंने ओकिनावा की लड़ाई में इतने सारे सिपाहियों को हराया था। वो सोल्जर्स इस टेक्निक को ड्रेस बुलाते हैं, पर Yuichiro सही से इस टेक्निक का नाम बताते हैं जो कि है गाइस। इस टेक्निक में फाइटर अपने ओपोनेंट को उठा के ननचक जैसा अपने आसपास घुमाता है और ये ऐसा बहुत तेजी के साथ करना होता है और देखकर ऐसा लगता है कि फाइटर ने एक ड्रेस पहना है और फिर फाइटर अपने ओपोनेंट को जोर से थ्रो करते हैं जिससे उसका मौत पक्का होता है। जब Yuichiro ने मेजर जनरल जेम्स को बैटल शिप में फेंका था तब उनका बॉडी शिप को तोड़ के उसके अंदर घुस गया था। और मैं बता दूं, बैटल शिप्स बहुत ड्यूरेबल होते हैं। अब बात करते हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जिसकी वजह से मुझे थोड़ा बैकलैश मिल सकता है। बहुत लोग मानते हैं कि Yuichiro Hanma Yuichiro से स्ट्रॉन्ग है। I know कि हमें बहुत बार ये सुनने को मिला है कि Yuichiro स्ट्रॉन्गेस्ट क्रिएचर है। Yuichiro इतना स्ट्रॉन्ग है कि उन्होंने अपने हाथों से अर्थक्वेक को रोका है, बेयर हैंडेडली पूरे आर्मी को डिफीट किया है और तो और लाइटनिंग को भी सहा है। पर फिर भी हमें कुछ ऐसे कैरेक्टर्स देखने को मिले थे जो कि Yuichiro को टक्कर दे पाए थे और उन्होंने Yuichiro को डीमन बैक यूज करने पर भी मजबूर कर दिया था, जैसे कि Musashi Miyamoto. By the way, Musashi versus Yuichiro का फाइट मेरे मांगा चैनल पे आ चुका है, be sure to check out. पर देखो, मुझे लगता है कि Yuichiro Hanma ओनली आदमी है जो कि यूजिरो से ज्यादा पावरफुल है। आप मेरे साथ डिसएग्री कर सकते हो, ये मेरा ओपिनियन है। यूजिरो डीमन बैग पोसेस करते हैं जिससे कि उनको मैचेस में एडवांटेज मिलता है। डीमन बैग क्या है इसके बारे में मैंने इस वीडियो में बताया है, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। बाकी को डीमन बैग अपने पिता यूजिरो से मिला था और यूजिरो को डीमन बैग अपने पिता Yuichiro से मिला था। यूजिरो किसी भी टेक्निक को देखकर उसको यूज कर सकते हैं और नो डाउट कि ये Yuichiro भी कर सकते हैं। जब Yuichiro का स्पिरिट आया था Yuichiro और बाकी के मैच में, तब हम Yuichiro के फेस में हैरानी देख सकते हैं। शायद ये हो कि Yuichiro और Yuichiro पहले भी लड़े हो एंड Yuichiro उस लड़ाई को हार गए हो, ये मेरा स्पेकुलेशन है। और सबसे सही सीन तो वो था जब Yuichiro ने Yuichiro का मजाक उड़ाया था। उन्होंने कहा था कि Yuichiro एक बच्चे से लड़ रहा है जो बच्चा है बाकी। Yuichiro ये कहना चाहते हैं कि अगर वो Yuichiro की जगह होते तो बाकी को और जल्दी हराते। जब कोई Yuichiro का मजाक बनाता है तब उसको Yuichiro से भगवान ही बचा सकते हैं, पर जब Yuichiro ने Yuichiro का मजाक उड़ाया तब Yuichiro बस हैरान थे, वो कुछ कह नहीं पा रहे थे। Yuichiro तब वहाँ एक इडियट की तरह खड़े थे। कुछ बाकी फैंस का मानना है कि Yuichiro ने Yuichiro को मार डाला था, पर मैं इससे सहमत नहीं हूँ, क्योंकि देखो यार, एक हानमा का एज जितना बढ़ता है उतना ही उनका पावर्स भी बढ़ता है। हानमा सौ साल से भी ज्यादा तक जिंदा रह सकते हैं और मेरा मानना यह है कि मरने से पहले Yuichiro बहुत स्ट्रॉन्ग होंगे, पर Yuichiro अपने प्राइम में Yuichiro से ज्यादा पावरफुल होंगे। जैसे Yuichiro बाकी पर अपना पावर दिखा सकते हैं, वैसे ही Yuichiro भी शायद अपने प्राइम में Yuichiro पर ऐसा किए होंगे। स्टेटेड है कि Yuichiro लौते ऐसे इंसान है जो कि Yuichiro से ज्यादा पावरफुल है और हम Yuichiro के फेस पर डर देखकर इस स्टेटमेंट को सही कह भी सकते हैं। खैर, अगर इनका कभी भी किसी तरीके से भी मैच हो गया तो मैं Yuichiro के सपोर्ट में रहूंगा एंड मेरे हिसाब से Yuichiro Yujiro से ज्यादा पावरफुल है। Yuichiro कभी किसी को अपने पावर का रौब नहीं दिखाते। जैसे एक बार रिकी गुजान के साथ लड़ाई में वो जानबूझकर हारे थे। डोपो को सब पता था कि Yuichiro पैसे की वजह से गुजान से जानबूझकर हारे थे, उन्हें बस पैसे चाहिए थे और गुजान के हमलों को Yuichiro ने इसीलिए ब्लॉक नहीं किया क्योंकि वो हमले ब्लॉक करने के लायक नहीं थे। मतलब वो अटैक Yuichiro के लिए कुछ भी नहीं थे। अगर वो अटैक ताकत पर होते तब Yuichiro को ब्लॉक करना पड़ता। उसके बाद Yuichiro ने डोपो के शर्ट को पकड़ लिया था, पर डोपो Yuichiro के मुंह पर एक किक मारते हैं। ये पता नहीं कि किक से उनको कोई असर हुआ कि नहीं, पर फिर डोपो चले जाते हैं और कहते हैं मैं देख लूंगा रिकी गुजान को। बहुत लोगों का ये मानना है कि Yuichiro Hanma demon bag के सबसे पहले पोजेसर है, उनके बाद ये Yuichiro को मिला। हमने Yuichiro को कभी डीमन बैग को यूज करते हुए नहीं देखा। वो बाकी से बहुत सिमिलर है, या फिर कह सकते हैं कि बाकी Yuichiro से बहुत सिमिलर है। दोनों ही बहुत रेयर ओकेशंस में अपने डीमन बैग को यूज करते हैं। ये भी एक रीजन हो सकता है कि Yuichiro अपने डैड को हेट करते हैं। हमें ओकिनावा के बैटल में Yuichiro के बैग पर डीमन का फेस देखने को मिला था, शायद वो अपने उस लड़ाई में अपने डीमन बैग को यूज कर रहे थे। दूसरा चीज जो बहुत सिमिलर हो सकता है वो है डीमन ब्रेन। मुझे लगता है कि Yuichiro के पास भी डीमन ब्रेन है और शायद उन्हीं से ये डीमन ब्रेन बाकी को भी मिला हो। ये पॉसिबल है क्योंकि बाकी और Yuichiro Hanma में बहुत सिमिलरिटीज है। अब आखिर में हम बात करेंगे Yuichiro के मौत के बारे में। हमें नहीं पता कि वो कैसे मरे, क्या उनको किसी ने मार डाला या फिर वो किसी वॉर में मरे, पर मुझे लगता है कि वो अपने ओल्ड एज की वजह से मरे। एक इंसान जिसको अपने जिंदगी में हर एक सेटिस्फेक्शन मिल गया था, उसका मौत ओल्ड एज से हुआ। पर मरने से पहले इन्होंने वर्ल्ड के स्ट्रॉन्गेस्ट का खिताब जीता और अपने वाइफ एंड बेटे को बहुत प्यार भी किया। या मुझे यकीन है कि इन्होंने Yuichiro को बहुत प्यार किया होगा। और Yuichiro के मौत के बाद ही Yuichiro को पुश मिला और उन्होंने खुद को बिल्ड किया। हमें कभी Yuichiro और Yujiro का मैच देखने को नहीं मिला। एंड मोमेंट में इनके ओल्ड एज ने इनसे ये मैच छीन लिया। सो, आज का video यही तक था। होप कि आपको आज का video पसंद आया होगा। आप बताना दोस्तों कि आपको क्या लगता है Yuichiro और Yuichiro में कौन सबसे ज्यादा पावरफुल है और अगर इनका मैच हो तो कौन जीतेगा। एंड एक बार फिर से शुक्रिया हजार सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाने के लिए। सो क्यू एन ए भी जल्द आ जाएगा। video अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर देना एंड चैनल पर नया आए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय।